Hey guys, it's me Shanvika. Hope you are doing well and welcome to my channel Glamorous Thikaana. So आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी जिनको ear या nose piercing के बाद इस तरीके की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। लाइक ear या फिर nose piercing कराने के बाद आपको अपने ear में pain महसूस होना, साथ में ही उसमें से ब्लड आना, पस आना और इसी के साथ आपकी जो ear होल है उसमें गांठ महसूस होना। तो अगर ये सारी प्रॉब्लम्स आप फेस करें तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे ही दो प्रोसेस शेयर करूंगी जो आपकी इस प्रॉब्लम को दूर करने में तो हेल्पफुल रहेंगे ही। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
रहेंगे तो साथ
अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिए और साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए। Without any further doing let's get started. तो गाइस, जब बात आती है piercing की तो piercing तो अच्छे से हो जाती है, पर उसके बाद जो प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है वो ये होती है कि हमारे ear से पस आना, ब्लड आना, साथ में ही pain रहना। जब हम अपने कान को या फिर nose को छिदवाते हैं तो ये प्रॉब्लम अक्सर हमें फेस करनी पड़ जाती है। तो इसको हम कैसे दूर कर सकते हैं और किन precautions को हमें ध्यान में रखना है, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे प्रोसेस भी हैं, बट ये जो मैं प्रोसेस आपके साथ शेयर करूंगी फ्रेंड्स, दोनों ही बहुत इफेक्टिव रिजल्ट देते हैं, बट अपने अपने लेवल पर। कोई भी आर्टिफिशियल इयरिंग या फिर nose पिन आपको वियर नहीं करनी है, क्योंकि वो और भी ज़्यादा इन्फेक्शन को बढ़ा देती है। और साथ में ही उस एरिया को प्रोटेक्ट करके रखना है पानी से, क्योंकि पानी अगर वहाँ पे गया तो ये जो home remedy है ये वर्क तो करेगी, बट इतना इफेक्टिवली वर्क नहीं कर पाएगी। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले तो आपको लेनी है हल्दी।
फ्रेंड देख
यहाँ पर नॉर्मल किचन में जो हल्दी आपके पास अवेलेबल है आपको वो ही लेनी है, ज़्यादा इसके अंदर हमें इंग्रेडिएंट की ज़रूरत नहीं है। ये लेने के बाद आपको लेना है सरसों का तेल, एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। यहाँ पर जो मैंने सरसों का तेल लिया हुआ है ये हल्का सा मैंने गर्म किया हुआ है, जिससे हम अच्छे से सिकाई कर सकते हैं और जो हमारे ear में या फिर nose में जो pain है ना उसमें बहुत ही अच्छा relief मिलता है। जहाँ पर भी आपके ईयर्स में दर्द है, पस की प्रॉब्लम हो गई है, साथ में ही ब्लड आ रहा है, दर्द है, या फिर या फिर अंदर आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि उसमें गांठ बन गई है, तो वहाँ पर इसको आपको अप्लाई करना है। Ear के फ्रंट साइड में भी और बैक साइड में भी, दोनों ही जगह पे आपको इसका अप्लाई करना है और हल्के से रब करना है, बहुत ही हल्के से इसको रब करना है। ये जो प्रोसेस है आपको ये दिन में दो बार करना है, मॉर्निंग में भी करना है और रात में सोने से भी पहले करना है। तो अगर आपको एक हफ्ते में रिजल्ट देखना है तो आप इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं, और अगर आपको देखना है एक से दो दिन के अंदर ही तो यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये कैप्सूल। फ्रेंड्स, ये जो कैप्सूल है ये मैजिकल वर्क करता है। अगर इसका नेम मैं आपको बताऊं तो ये सॉफ्ट क्लोर के नाम से मिलता है। अगर ये ऑनलाइन अवेलेबल हुआ तो इसका लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगी, अदरवाइज़ मैंने यहाँ पर स्क्रीन पर भी इसका नाम फ्लैश किया है, तो आप किसी भी मेडिकल स्टोर से इसको परचेज़ कर सकते हैं। एक कैप्सूल आपको दो रुपये में मिल जाता है, तो काफ़ी ज़्यादा सस्ता ये कैप्सूल है। और ये किस तरीके से हमें यूज़ करना है आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैं ऑलरेडी एक यूज़ कर चुकी हूँ, क्योंकि मैंने आपको बताया था ना मेरे ईयर्स में प्रॉब्लम चल रही है।
अचानक से ही यहाँ पर मुझे गांठ महसूस हुई, तो मे बी मानसून सीज़न में ये प्रॉब्लम अक्सर हो जाती है। तो इसको हमें किस तरीके से यूज़ करना है वो हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अपर साइड से आपको इसको कट करना है और इसके अंदर से आपको थोड़ा सा लिक्विड मिलेगा, उसको आपको अपनी फिंगर्स पे इस तरीके से लेना है, इसको हल्का सा प्रेस करना है, इसके अंदर से लिक्विड आपको मिलेगा और इसको अप्लाई कर लेना है अपने ear होल पे। जहाँ पर भी आपके ear में ब्लड आ रहा है या पस पड़ गया है या फिर खुजली आपको महसूस हो रही है या दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है या आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि जहाँ पर आपने piercing कराई है वहाँ पर जो होल है उसके अंदर हल्की सी गांठ आपको महसूस हो रही है और सेम ही प्रॉब्लम आपको nose piercing में भी महसूस हो रही है, तो ये थोड़ा सा आपको अपने हैंड्स पर लेना है और अपने ear के फ्रंट साइड में और बैक साइड में इसको अप्लाई कर लेना है। एंड फ्रेंड ट्रस्ट मी, इस कैप्सूल को अप्लाई करने से जो आपकी ear की प्रॉब्लम है वो एक दो दिन में ही आपको कम महसूस होने लगेगी और अगर आपने इसको एक वीक तक यूज़ कर लिया तो वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, कम्प्लीटली दूर हो जाएगी। एकदम क्विक रेस्पॉन्स इसका मिलता है। एक दो बार अप्लाई करने में ही आपको बहुत ही डिफरेंस महसूस होगा। और कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि इसको अप्लाई करने के बाद उस एरिया पर पानी नहीं जाना चाहिए, कोई भी आर्टिफिशियल नहीं पहनना। अगर आप कोई भी आर्टिफिशियल पहनते हैं तो मेक श्योर उसमें जंग लगा हुआ ना हो, वो आपके ईयर्स में इन्फेक्शन पैदा कर सकता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो मैंने सोचा आपके साथ क्यों ना इसको शेयर किया जाए, मे बी ये प्रॉब्लम आप में से कोई भी फेस कर रहा हो और अगर नहीं भी कर रहा है तो डेफिनेटली ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में बस इतना ही। होपफुली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए और साथ में ही आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, till then bye bye, जय हिंद, जय भारत।